असलाव नाजिन माहे शेफ एसल ताहंटी सो प्या अफ्तार विस एसल तमाम बैतरिन प्रोग्राम जे को तहां जे लखणी आए और रमजानों मुबारक जे महीने में आई ताहां सब निन के रमजान जे खोड़ सारी मुबारक जे अजे पहरों चुरुआ आई पहते हो रोजवा तहहन में तहां के तमाम बैतिन खादा ठाहन से खारूं प्या आई कंटिन्यू रहन दा सी ट्रे खा चार बजे रोज़ानों लाइव उन्दों तहां सा गड़ आई डिसंदा रहे जो जे तमाम बैतिन खादा ठांदा हैं हर मुलक जई हर हिस्से में हर सूब जा हिक पांजी सा काफत आइं पांज़ा खाता in तरीक सा जी रिवायता है ता शेबास कुकिंग ऑईल जडे तहां इस्तमाल कंदो वाइटमीन ए आई डी का बर्पूरा है लो कॉलिस्ट्रोल के कंट्रोल करें तो तमाम बहतरीन पैकिंग में दस्लियाबा है बनासपती घी भी तमाम बहतरीना जेको तहां पराटा ठायो मिठा ठायो बनासपती घी में ठायो लज़त भरी सहत का राज शेबास कुकिंग ऑईल जे में अज असा चाह ठायो प्या चिकन वेजिटेबल रोल मां तहां के ठायों से खारन जो बुदायो हो हैं जी जी का मांदा पटिया इस्पिरिंग रोल जी का पटियों दियो हैं हिने जी वो मैं तांके पेरी ठायों से खारी चाड़ी हो समोसं जी पटियों रोल जी पटियों तहां अज जी का असा फिलिंग स्टार्ट कनदा सी मुक्तलिफ कि संजा रोल सांके बाद में ठायों से खारबा अज जी ठायों प्या अज जी ठायों प्या स्प्रिंग रोल यानी चिकन वेज प्लक्रेम मिल का है जिको तहां वटी सगो था है, ईन्में शरबत भारन के डियो, बारखीर नता पेंता शरबत विजी निमें मिक्स करे डियो, खंड़ विजी डियो institute — झाध यों पांचो फूलक्रेम मिल का है और आज से मैं लाइव हूँ तीन से चार बजे तत आपके साथ डेली लाइव हूँगा तीन से चार रोजाना अफ्तार वित फैसल में ठीक है तो ये देखेगा प्रोग्राम कोई चीज मिस नहीं कीजेगा मज़ेदार खाने बनेंगे और ये खाने जब हम बनाएंगे शेहबास कोकिंग उयल में तो ये और भी जबर्स हो जाते हैं ठीक है पाकिस्तान में खाने सरिफ खुराक नहीं बलके हमारी सकाफत का एक हिस्सा है और लोगों को एकटा करता है ठीक है तो कराची से लेके गिलगित तक हर सूबे की हर शेहर की अपनी एक रवायत है अपने खाने हैं उनकी अपनी एक लजज़त है जब हम बनाएंगे शेबास कोकिंग ओयल में ये खाने बनासपती घी में ये खाने तो बहुत ही जबर्दस बनेंगे आप लें मार्किट में अविलेबल है बैतरिन पैकिंग में दस्तियाब है सहरी में जब हम पराटे बनाते हैं तो शहबास कोकिंग ओयल में बनाएं तो जबर्दस बनेंगे मीठे बनाएं लज़त बरी सहत का रास शहबास कोकिंग ओयल वाइटमीन ए और डी से भर पूर बैतरिन कोकिंग ओयल बरुक बान तमाम बैतरिन चाया है वटो पेकिंग में जब अपकिस्तान जी आला मयार चाया है पाकोला फुल क्रिम मिल्क लें बैतरिन फुल क्रिम मिल्क है याप लें आप इसको शेर्बत बनाएं चाय में समाल करें बहुत ही जबर्स ठीक है तो अब हम आते हैं रेसिपी स्टार्ट करने पर रेसिपी हमारी क्या है पहले में स्टार्ट करते हैं यहां पर स्प्रिंग रोल स्प्रिंग रोल के लिए हमें क्या चाहिए एक लेंगे कड़ाई या पैन आपने ले लेना है इसकी quantity में बना रहों 12 से 15 रोल की, आपने जब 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 जादा बनाने हैं तो हर चीज आपने डबल करके freeze करने के लिए, लेकिन यहाँ पे मैं इतने बना रहों कि आफ़तारी में आप अपने लिए बना सकती है, इसके लिए सबसे पहले हमने लेनी vegetables, जिसमें सिफ आतीन vegetables और चोथी spring onion यूज होती है, ठीका, ट्रे भाजियों इस्तमाल कनदा सी, जेका असान ठाइम पर chicken vegetable, रोल हिन में एक खनदा सी, बन गोबी, पत्ता गोबी, हिनके बारीक, जूलियन कटिंग, यानि बारीक, बारीक, स्ट्रिप्स में कटिंग करें चनदा सी, हिक वड गजर या बर दरम्याने साइस जी, गजर कनदा सी, विच्चों हिस्व अटाइन के बारीक, तीलियन वांगर कटिंग करनी है, शिम्ला मिर्ज भी बखा ट्रे खनी वर्ट जो हस्बे जरूरा, ठीका, अदद पाज जो वजन होंदो इनन जो, ही तक वर डेड़ पाज सबजी करके अपने कटिंग करना है, स्प्रिंग अनियन जो होता है, यहां पे हरा प्याज, यह हमने हाफ का लास्ट में करना है, ठीक है, स्प्रिंग अनियन जो हरा प्याज ही, यह बारी कटिंग किया हाँ, लास्ट में हम इस्तमाल करेंगे, यहां पे चिकन है, डेड़ पाज की क पानी यखनी निकालनी नहीं है एक ग्लास पानी के साथ आपने बॉइल करके बोटियों को ठंडा करना उसके बाद आपने बोटियां निकाल के हाथ से शेरिट कर दें इस तरह ठीक है या फिर बॉनलेस डेड़ पाउ का हिस्सा ले लें वह आपकी मर्जी है डेड़ पा मुर् स्प्रिंग ओनियन जो हैं वेजिटेबिल ओनियन ये देखें बड़ जबर स्पैकिंग में दस्तियाब है इस तरह की बॉटल में और यह रिफिल भी हो सकती है इस डबे में पाउचे से ठीक है पाउच होता है उसको निकाले नोजल खोलके वह आप इसके अंदर पर रिफि तो उसको हमने बहुत कम क्यूंटिटी में यूज करना है इस यहां पर मैं चार टेबल स्पून हमने लिया शहबास क्योंगम माक रहा है ओल यह कोई लहसन अदर कोई ऐसी चीज यूज नहीं होगी इसमें टेक है बहुत से लोग डालते हैं यह लहसन डालने की ज़रूरत नहीं इसका अपना ही फ्लेवर होगा अब यहां पे हमने वेजटेबिस जो इनको गलाना नहीं है इस्टर फ्राय करना है सौते करना है ताकि जब आ इसको हमने फ्राइब करना है 3 मिनट तक तीज बाहे उनके हैं थे इसको फ्राय कंदा सी ठेह मिंटन ताई थीयां थीयां फंट पर इजब यह 3 मिनट तक प्राय होंगी तेज आंच पर क्योंकि है किस kitty निकलता है हम सबजी यह जब डालते है पे फ्लाइत भेट वह पानी बहत्रीन चाय की पत्ती है बहरोसोई का नाम है जो पाकिस्तान में मैयारी चाय है ठीक है यह बहत्रीन ब्रुग बॉंड टी आप लें चाय अब जाहरे सहरी में बनाते है अफ्तारी के बाद भी दिल कर रहा होता है फिर रात में दिल कर रहा होता है चाय बनाने का ब्रुग ब पैकिंग में दिस्तियाब है, मार्कितमें विलेबल है तेज आंच पे अच्छी अच्छी और देने की ज़रूरत नहीं कि पर पानी चोड़ना चो जाती है अब तेज आंच पे 2-3 मिनट और इस पानी ड्राइब और हम यह डाल देंगे चिकन शेरिट कियावा चिकन हाथ से रेशा कियावा चिकन है ठीक है चिकन डाल दिया सबजिया डाल दी तेज आँच पे इसको फ्राय करेंगे जली नहीं चाहिए इसका अपने ख्याल रखना है कड़ाई ऐसी लें जिसमें चीजें जले ना जरुरी नहीं के नॉन स्टिक कड़ाई आपके पास हो तो आप बना सकती है सिल्वर की कड़ाई को पहले आईल से ग्रीस या करें अक्सर उसमें चिकन बॉयल चिपक जाता है ठंडे से आईल से ग्रीस करके फिर आप रखेंगी ना तो पहन आपका चिपकेगा नहीं अब हम इसमें डाल देंगे मसाले जिसमें डालेंगे कुटी वी लाल मिरच आदा चाय का चमच कुटी वी काली मिरच एक चाय का चमच से थोड़ा सा कम रखेगा बहुत तेजी ना है नमक इसमें डालेंगे आधा चाय के चमच से थोड़ा उपर अंदाजे से जैसे हम डालते न कुटी लाल मिरच आपने डालना है आधा चाय का चमच काली मिरच कुटी भी डालनी है आधा एक चाय के चमच से कम आधा चाय के चमच से ज्यादा और नमक आधा चाय के चमच से थोड़ा ज्यादा कुट्यल गाडा मिर्च अधा चाय जो चमचो कारे मिर्चन जो पाउडर या कुट्यल विजन दो हिक चाय जे चमचे का घट अधा चाय जे चमचे का मत्य अंदाजे सां भी झाय थोड़ा है यह हम तरह लून हें विजदासी अध्द चायज चमचे का थोड़ा अमत्थे अद्री कि यह के बाद हम इसमें डालेंगे औरी गानो अप्शनल हैं अगर नहीं है तो इसके बगहर भी बन जाता है नहीं तो औरी गानो इसमें जाय का चमच चीजे लिलाने के बाद आप विजन्दा से एक छाई जो चमचः यह सब चीजें मिलाने के बाद आपने इसमें क्या डालना है चीनी एक चाय का चमच इससे मिठास नहीं आती, फ्लेवर बहुत अच्छा था, चीनी एक चाय का चमच, खंड हिक चाय जो चमचो, अब इसमें डालेंगे एक खाने का चमच सफेज सिर्का, नॉर्मल वाला जो चाइनीज में यूज करते हैं, एक खाने का चमच, सोया सॉस, एक खाने का चमच, चिली सॉस, होट सॉस, जिसे कहते हैं, चिली सॉस, यह थीन चीजें तो मिल्की सबको पता होती है, चिली सॉस, एक खाने का चमच, सफेज सिर्का, एक खाने का चमच, चिली सॉस, हिक खाने जो चमचो, सोया सॉस, हिक खाने जो चमचो, अच्छो सिर्को अब इसको हलका सा हमने यहां पर स्ट्रफ आय करना है बहुत ज्यादा गलाना नहीं है सब्जियों को ठीक है इसके मिक्स हो गई आखिर में हम डालेंगे मैदा एक खाने का चमच मैदे से क्या होता है स्टफिंग अच्छी होती है और यह जो मसाला है न मिक्स्चर है यह आपस आप आइग अच्छा करता है तो एक खाने का चमच मैदा डालेंगे फिक खाने जो चम्चो मैदा विंदो ठीका अब आँच हल्की कर देंगे मैदा डालके इसको मिक्स करेंगे 30 सेकंड तक मैं दो विजीन के अद्रमेंट मिक्स कंदासी आएं ब्रेक जो टाइम भी अचीव हो मिक्स करके मैदर डालके मिक्स किया चूला बंद कर दिया और इसको मैं कर रहा हूं डेश आउट यह होगा ठंडा फिर हम इसके बाद स्प्रिंग रोल बनाएंगे शॉट ब्र जाने ब्रेक के बाद के रासिपी कंटिव कर दो तक वेल्कम बैक नाजीम ब्रेक तेवने का पहीता है सामु जेके इस प्रिंग रोल यानि जेके वेजिटेबल रोल जी असा मिक्स्चर थाईवी ही थदी थी वही है ठीके वेजिटेबल रोल का जो अग्स्चर बनाया था यह जब ठंडा हो जब पिर आपने इसमें हरा पयास मिलाना है तो प्हले नहीं मिलाना है तो पानी छोड़ देगा काला होना चूरू जाता हो ॉलेटे निकाल के जब आपने इसको थंडा करना है फिर आपने इसमें हरा प्यास मेलाना इस चीज को नोट कर लीजेगा ठीक हाफ कप अब अब ने आपको सिखा दी थी बनाना तो यह मार्किट में भी मिलती है यह आप ले सकते हैं कटिंग हमने स्क्वेर शेप में करनी है और इसको है तिकोना यहां पर एक अंडा अपने फैंट लेना एक अंडा फैंट लेना बाद लोग क्या करते हैं मैदे की लाई बनाते हाफ कप मैदा हाफ कप पानी से गाड़ा सा पेस बनाते है उससे भी हो जाता है और इस तरह भी हो जाता है लाई ठाई दो मैदे जी ता अद कप म market में मिलते हैं जो इसकी नोक है न यू तिकोना रखें इस तरह नोक से start करेंगे तो यहां से हमने mixture उठाया यहां पर रखा corner पर दो खाने के चमच से तीन खाने के चमच जितना भरे वे होने चाहिए ठीक है तीन खाने के चमच आपने रखा mixture, mixture रखने के बाद इस तरह सेट करें सेट करने के बाद आपने यहां से नोक उठाई इसकी और इसको यू रोल किया यू रोल करके यहां तक लाए उसके बाद आपने क्या करना है ब्रश लख ले या फिर हाज से भी कर सकती है अंडा उठाया, अंडे को आपने यहां पर लगाया, side ओपर, ठीक है, यहां कर देता हूं ताके देख सके बेदो आए, बेदो खायो, यह तरह लगायो, वरी बेपासे भी लगायो, मेदी जी लाई भी लगायी सको था, ठीक है हे करनखापो, इसको आपने यहां पर फोल्ड किया, बिपकुल तरीके से, ठीक है, यहां पर फोल्ड किया, यह देखे, इस तरह फोल्ड करने के बाद, अब इसको हाथ से यह सेट करें, सेट करने के बाद, आपने फिर अंडा उठाया, ब्रुश से लगाया, ब्रुश एज अच्छी तरह यह लगा दिया इसके बाद अपने इसको प्रेस करके पकड़ना है और यह रोल को आपने इस तरह घुमाते जाए आखिर में हलका सा आपने यह पे यह लगा देना फिर इसको यह आप असलाम लेकूम अँसम आपको बहुत बहुत आप आप जिए अजयर खनास कर रहें जी मैं नवाज शहर अपद कर चाज कुज मैं अपने अपने टादया ना से जी जी अब यह आपने रोल किया इस तरह रोल्स बनाते रहें अब यह फ्रीज भी कर सकती है जब फ्रीज करना ना तो एक साथ एक दूसरे उपर नहीं रखने आपने ट्रे में सारे फेला के रखने और वह फ्रेज़ा में रख दें 12 गंटे 24 गंटे कमस कम 12 गंटे चोड़ें जब सकत हो जाएंगे रोल निकाल के फिर आप बॉक्स में भर दें या जो जिपर लॉक आते हैं शापर आती उसमें डाल दें या शापर में 6-6-5 पंच जितने आपने इस्तमाल करने उस तरह पैकेट्स बना बना के फ्रीज कर दें या फिर या करेक का जाते हैं कोई मसला नहीं उसको आप कंट्रोल कर लें अपने साथ इसको लगा के अटे को और सॉड़ी अन्डे को असलाम लेकूम एखलाम लेकूम वालेकुम सलम शेशल लेका, अलहम्दोहिल्लाओ, ठीक ठाक, ताक हे रमजन मुबारक कुछे कुछा रो चालें ताल्य ठीका ताजी त्यारी हले पए रमजन जी अजी चात हैं दो अजी जो सामोसा घर ने खाई नाई ना बारा कॉन वठान नाई यह सुठी गाला है घर जो अधीक साफसुतरो सेहतमन वाखादु हाँ गाला चात खाला है नादा हुआ ए जो चोला आप बड़ा तो चात है हालो ठीका मा भी अच्छा प्योपो इफतारी थे अच्छो बेटा इनेखा वदीग तका गाल्टी कोटे दा बस द्वाउं में आदा कच्छो अच्छो आओ ता याद आयो बेटा आए अलाह सा जड़ी अच्छ फ्यदावत जड़र으로 मुलाकात कभी ता सा कझा एंच्छो आओ याद आओ ठेदाप में आञleşा आनना थे टिटा इंश्टला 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 अऊं तो कझा है ripping यहा हुद्धकिन और रैटे इंश्टला विव। ऐसा झाल फ्रेसूर हैeneca alc вдруг अपर सकता है देके इस तरह बात भी करता जा रहा है और रोल्स में थी कह आए ठीक है पहले से अन्डे सैक्ञेमे होता है तो माडलों सब्सक्राइब लेक्टरूम हां अबी रिके न्याय करने 100 ंउμα चराई तो में सकता जाए। रोल्स बनाएं और इस तरह फ्रीजर में रखते जाएं ठीक है ख्याल करना है अपने किसके किनारे खुले ना और साथ साथ में थोड़ा सा यहां से साफ करों अंडा जो गिर रहा है ना वो एक्स्ट्रा ना हो जाए करने का सबसे बेटरिन तरीका यह जो मार्किट वाले खाते हैं रोल तो उसके अंदर नहीं जाता हूए घर में अक्सर यह शिकायत आती कि खाला प्रक्रव जाता है और यह खालते हैं यह कर दो कि चार खाला प्रक्रणाए नहीं होरा कि क्यों कि नहीं ही है कि तैकि यह बैंडिंग वहां जाता है ए तो यह अज ability कायों दें है शायर की रेगलिका उस्के और यहां से को इसको से कि अ और इसकी मांदापटी की रेसिपी बता देता हूं किसे बनानी थी और मैंने बनाना भी सिकाई दी है और कुकिंग विट वैसल हमारा यूट्यूब चैनल है वहां पर आप जाएं मांदापटी की रेसिपीज और अपलोड हैं ठीक है तो आप वह देख सकती हैं अब देखें एक ही मुझसे तूट गई तो यह भी आपके सामने यह बता देता हूं कैसे होगी यह तूट गई तो इसको आपने यह लगाया अंडा और इसको यह फोल्ड कर दें अगर टुट्री पायती ना किता भी तांके लगे तो परेशान ना आते हो बेदो लगाई शड़ियो अगर क नमक डालके उसमें एक खाने का चमच कोकिंग वॉयल डालें और जैसे हम सखत आता गुनते ना थोड़ा थोड़ा पानी मिलाके सखत मैदा अपने गुनना है गुठली ना हो प्रिकल स्मूथ मैदा गुनके 15 मिनट चोड़ दें उसके बाद आपने इसमें से पेड़े बना खुश्क आटा जो मैदा है वो पहला के डाला फिर दूसी रोटी रखी फिर घी लगाया हाथ से फिर खुश्क मैदा डाला फिर तीसी रोटी लगे फिर घी लगाया फिर मैदा डाला फिर चोथी रोटी रखेंगी तो उसके उपर अपने घीनी लगाना फिर उसको रखके बराबर करके आपने रोटी को बेलना है, अच्छी तर जितना बड़ा तवा है अपका फुल साइस का उतने बड़ी आपने रोटी बेलनी है, तवा तेज गरम होना चाहिए है, रोटी डाली, तर जितने बड़ी, तर बेलनी है, तो बहुत इसी है, मांदा पटी बनाना कोई मुश्किल चीज नहीं है, घबराएना अराम से बना सकती है, एक मांदा पटी जो लिक्विट के साथ बनती है, वो भी एक दो दिन में बनाओंगा, उसके लिए मैं बनाओंगा चिकन तिका रो लिक्विट से पटी कैसे बनती है, तो वो भी देखिएगा, ठीक है, लिक्विट सा पटी किया ठान दिया, वो भी तहां के ठान से खार भी, आई हाने, हिनके, जल्दी जल्दी मां किया पो, ताकि रमजान ट्रांसमिशन भी है, आई बुखे पो ही, जल्दी टाइम सा पर दो कि खुड़ें, यह आपको समोस में इस तरह अगर तूट जाती है ना पत्ती तो इसको आप छोड़ दें इसको आप समोसों की पत्ती काट के बना लिया करें, ठीक है, समोसों में नहीं तो और ज्यादा तो पर इसकी पापड़ी बना लें, पापड़ी हम जैसे छोल में यूस करते हैं ना चार्ट में, तो कल हम बना रहें दही बड़े, कल का प्रोग्राम में इसनी कीजिएगा, दही बड़े, दही बेरो की चटनी, दही बड़ा मसाला, सब कल बनाने सिखा हूँगा, पूरा सैट होगा, तो जरूर देखेगा कल दही बड़े, असलाम लेक अच्छा, चार चार थांब इस दो शियुक, अच्छा, 있으니까 अच्छा, ड़ायाःा तो चांट जो बधाया जो ना तमा नतो बधाई सँगा यूट्यूब पे तेपी नता भी सब्सक्राइब ना एक जाद अश्या लाफ़े तैंक यौ लाफ़े चोके हाने माता है बुदाई चाना रमजान रुर नन तफ टाइम मुंझे उड़ वड़ा मुंझे जो तमा हैनमे का रेसिपी जेका असान हों दिया उता जल्दी बुदाई तो छना लेकिन वद्धीक डेग नतों करें चाह करना था मुझे प्रोग्राम कंप्लीट करनों दुआ है पूरों मौट इन में हिकरे मिन्टे जो भी चांस नतों जे नॉमल प्रोग्राम में ता साथ टाइम हुं दो अच्छा ये आराम आम से ये जैसे फट गई है ने से रखने से फट भी जाती है तो कोई मसला नहीं ये भी आप खोड़ने इस तरह आराम से पटी इसको भी हम यूज कर सकते हैं ये जान बुचके मैं दिखा रहूं ताके बना की क्रैक वाली भी इसमें भी हम बना सकते हैं वापस कवर करके रखना है चान के चान के क्योंकि जब हम कोई चीज फ्राइ करते हैं तो उसके पार्टीकल्स उसके पीसिस जो होते हैं वो जाते हैं और फिर कच्रा सा बनना शुरू हो जाता है डार्क होना शुरू जाता है पिर हम कोई चीज फ्राइ करते हैं तो उसमें तक यूज कर सकते हैं एक तो यह होता है और उसमें कोई पार्टिकल नहीं आता क्योंकि हर चीज अलग अलग बन रही होती है पकोड़े अलग हैं हर चीज का अपना फ्लेवर है तो वह फिर मिक्स नहीं होता बिल्कुल पर्फेक्ट तरीके से सफाई से चीज़ें बनती हैं ज जिसमें क्रेक्स आगें यह भी मैं इसलिए यूज कर रहा हूं ताकि आप देख सकें कि यह जाया नहीं करने है तिक है पट्टियों असा इंदें फोल्ट कंदा रूंकर जल्दी जल्दी आई हाने इनके कंदा सी डी फ्रेज चटनी हूं रोल जिए टोमेटो केचप चिली यूट्यूब दे विंदो को किंग विद फैसल ताकि तमाम सुठी रस्पी जो मिली विंद्यू होता खानी सब खोथा ठीका तो चटनी की बहुत सारी रस्पी बनाना सिखाई आपको और टोमेटो केचप चिली गार्लिक सॉट और हरी चटनी का पाउडर लाल चटनी का प कितने रोल बन गए हैं यहां पर 12 रोल का मैंने जो मिक्सचर बनाया था यहां पर मैंने शहबास कोकिंग ऑईल यूज किया है ठीक है इसमें से मैंने पाउच निकाल के डाल दिये थे तो शहबास कोकिंग ऑईल यह हमाई पस 1.5 लिटर है आप एक लीटर में कर सकती हैं कभी में सामोसे रोल यह चीजें यहां पर में यूजना करें हमेशा डीFry करने से ही सारी चीजें इच्छी बनती है वह देए जलना शू right कई कलर आ रहा होता है कईं को आ रहा हैं करीना पाई यह यहां पर यूज किया है और इसको हमने गरं करना है नॉर्मल टेंपरेचर पे इतना गरम ना हो कि आपके रोल समों से जलना शो जाए इस चीज़ का बहुत आपने ख्याल रखना है कुकिंग करते वक्त ओयल का टेंपरेचर बैलन्स रखना होता है तो आप लें शहबास कुकिंग ओयल मार्किट में विलेबल है बनास पती की इन्शाला मीठे बनाओंगा पराटे भी आप लोगको बनाने से खाने सहरी अफ़तार के लिए तो वह भी देखिएगा तो अब ये एक रोल और बना देते हैं मांदा पटी बहुत असानी से बन जाती है कोई मुश्किल नहीं है अगर नहीं बनाना आती तो मार्किट से लें मार्किट में मिलती है और जितनी पेड़ा छोड़ा होगा और रोटी, जितनी पतली बेलेंगी, उतनी ही औच्छी आपकी डोल, उतने ही अच्छी बणेंगे, समोसे इतनी अच्छी बनेंगे, ठीक है, 12 रोल बना दिये, मैंने इस कुएंटिटी में 1.5 पाउ सबजी थी, 1.5 पाउ चिकन था, इसमें अराम से 12 रोल बनेंगे, नॉमल साइस के जो हम वेजिटेबल रोल मार्किट से लेते हैं, और अगर आप पतले और छोटे साइस के रोल बनाना चारी हैं, तो 15 बनेंगे आपके इसको फोल्ड करते हैं यहां से, और अंडा नी लगाया, और टेमपरेचर डिटो गरम थी वने, इलाही वदी गरम ना थी है, तब पोहेने के असाँ रेस, डी फ्राइ करना से, ठीका, यहां के स्प्रिंग रोल, और आखिर में भी अंडा लगाएंगे, एक अंडे से काफी अब यहां पर क्या करेंगे, इसको चेक करने के लिए यहां से जो टूटी वी पट्टी है यह डालते हैं, यह देखें, यह बिल्कुल परफेक्ट हो गया है, हाने बिल्कुल तयार है, पट्टी माइन विजी शरी, पी सिक्ड़ो, उनके खबर पेजी में दुआ कि यह जब और फ्रेज में नहीं रखने, फ्रेज में रखने से क्या होता है, कि यह नरम पड़ जाते हैं, और जो आपके रोल थोटे से टूट रहोंगे उसको पुछ भी नहीं करना, आपने लगाना अंडा प्हेंटावा लगाएंगी तो उससे क्या होगा, उसकी बाइंडिंग जाएगी वह खुलेगा नहीं रोल आपका इसको अब डालते चाहें विजन्दावन हो चार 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 पंचे पंचे तरी कड़ाई में जगाए जगाए जो एक विजमत था पो चिपकी पहिंदा ठीक है बहुत जादा ओवर नहीं करने इस तरह बनाएं कि वह चिपके ना ठीक को आपने चलाना है रोल जब चलाएंगे तो उससे क्या होगा बिपकुल पर्फेक्ट एक जैसे हर्ताइके से बनेंगे वरना एक तफ छोड़ दिया तो डार्क और लाइट शेड में आजाते है रोल हमेशा आप देखा होगा बाहर भी जब बन रहे होते हैं बैक्री जब तो वो चला रहे होते हैं रोल्स को लेकिन कड़ाई को पकड़ के यह ना के कड़ाई उचल जाए ठीक है अब इसका पर्फेक्ट कलर आएगा तो हम इसे डिश आउट करेंगे रेक जो टाइम थेपर हो या तो गुधाई शच्जमों के बने कल हम बनाएंगे दही बड़े सुभाने ठाइंदा सी दही बड़ा दाल जा माश की दाल के या मूंग की दाल के दही बड़े कल बनाना सिखाऊंगा मेसनी कीजिएगा दही बड़े की चटनी हरी वाली दही बड़े की लाल चटनी दही बड़ा मसाला और दही जो उसका बनत रेसिपीज हैं जो आप लोग को फर्माईशे भी करनी हो तो आप लोग बता सकते हैं तीन से चार में डेली लाइव हों ठीका ट्रेखा चार रोजानों माद आसागत लाइव हैं अई शेबास कुकिंग ओयल में ही ठन पे शेबास कुकिंग ओयल हर जगा मिले पे हो बलके हाने लास्ट हैदराबाद में विवस्ता होते मारी टो काफी होते यूस्ते प्यों काफी अलियों पे शेबास कुकिंग ओयल वाटो वाइटामीन ए आइंडी का बर्पूरा लोग कॉलिस्ट्रोला बहतरें कुकिंग ओयल में दस्तियाब आयम मार्कित में हिंजी पैकिंग तारी अधिया थी में दार कलर में अधिया जड़े बनास पती घी में ता पराटा थाइंड़ जो कलर गोल्डन हिंदो खुबसूत कलर रिग जो टाइम तो एक शॉट ब्रेक ते औनो प्या जेस ताइं माही सज्या रोल्स फ्राइ करे करें तो बटू पर शॉट ब्रेक पे जब अधिया रोल्स फ्राइ करके निकालूंगा लेतिंग शॉट बटू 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 पर इसको पल्टाते रहना है क्योंकि ये फ्लॉटिंग करते एक ही तफ रह जाते तो इससे क्या होता है कि वो फिर एक तरफ कलर आता है ठीक है तो इसको घुमाते रहें बहुत एतियास से आइल ना गिरे आपके उपर कड़ाई फिलिप ना हो तो इसको बस पल्टाते रहें ताकि हर तरह से इसका कलर आता रहे ठीक है दोनों तरफ से आपने इसको पल्टाना है पल्टा किस तरह पकड़ेंगी तो इसका कलर आएगा री बहतिरिन किसम के रोल्ल यहाँ पे मैंने में कुछ निकाल दियें कुछ और निकालेंगे अभी और इसको निकाल के छणी में रखें वैत今日は को किन्ग ओैल है श्यबास कोक्रणा के उलिए झालें बर 16 में किस अपके यह कौने यह爸ने सिर्फ खूराक कल नहीं यह पल्के हमारी सचाफका पै कुराबह 194 खी कि तक जितने सूबें हैं जितने अलाके हैं उनकी अपनी सकाफत है उनकी अपने खाने हैं अपनी एक रवायत है और एक अपनी लगज़त है ठीक है तो शबास कुकिंग ऑईल में जब यह खाने हम बनाएंगे तो बहतरीन बनेंगे वाइटमिन ए ई और डी से बरपूर है लो की बनाते हैं मिठाइयां बनाएं जब पराटए बनाती हैं सहरी की टाइम पै तो क्युकिंगी जगाब बनासपती घी हमेंशा इस्तमाल किया करें तो उससे क्या हूता है कि पराट्फों का कलर बहुत अच्छा आता है बनना हम पराटएं आगर ओल में बनाते तो वह कलर न अक्सर शाम में जब महमान आजाते हैं या शाम में चाय के साथ अब बनाएं साइज में आप छोटे भी बना सकती हैं जिस क्वांटिटी में मैंने बनाए हैं उसमें डेड़ पाओ के करीब हमने चिकन यूज लिया था किया था और डेर पाव हमने ली थी वेजिटेबल जिसमें गाजर बंगोबी और शिम्ला मश्टी तीनों सबजियां बारी कटिंग की थी डेर पाव चिकन था उसको एक गलास पानी के साथ बॉयल किया था बॉयल करके पानी खुश कर दें ठंडा करके शैड़िट कर दें काम ना पड़े पिर आपने चिकन डाल दी थी तो अज तोड़ी मीडियम कर दें सोय सौस चिली सॉस सफय सिरका एकेखाने का चमच काली मिरच कुटीवी आदा चाय के चमच से ऊपर पोना चाय के चमच ठीक है और हो चाय का चमच उसके बाद चिकन पावडर डाला था एक औरिगानो अगर है तो डाले, ना है तो ना डाले, औरिगानो इसमें पक्ति में पाकिस्तान में भी ãy Hub 있다는 dollars कि ही हुई हुई है। यही यहां पर स्थानज के अपडियों था तरह आपने प्धेas, यहां नर्ट-DADE घ्याब के सब्सक्राम, तक गातिह ए Heidi's celebration impact की। उस तरह आपने इसको बनाना है, पटियों को अंडे से कोट करें, या पिर आप इसको उससे कोट करें, जो है, मैं देखिया जो हम बनाते हैं, बैटर ठीक है, उससे भी कर सकती है, तो यह हमारे हो गए, स्परिंग रोल तयार जबरदस किसम के, यहां पर मैंने रख दिया है, स बहर ने रिपीट, खालब है रिपीट जो गदाये जो, कुछ, जी, रिपीट का अगर टाइम है तो भी बता देता हूँ के अब क्या हुआ है, अभी तक मुझे पता नहीं चला था, कि रिपीट पहले नौ बज़े होता था आपका कुछ पता नहीं है, क्या है, पता चला त ये कट्स लगाएंगी तो ये फ्लावर बन जाते हैं ठीक है नॉर्मल पानी में डिप करें इसको कट्स लगाएं तो ये बन जाते हैं फ्लावर ये फ्लावर जब बन जाते हैं तो ये आप इनमें रोल्स में किसी भी वेजिटेबल में किसी भी चीज में आप रखें तो बड तैक है बिलकुल असान कल हम क्या बना रहे है कल हम बना रहे हैं दही बड़े मूं के या माशकी डाल के बनांग़ तो मिस्स कीजएगा, ख luckily à तो वो इसकी फर्माईश भी आरी थी और इसकी दcrowd हो की तो मैंने कहा था कि मैं फ़र्स्ट एस्ट कॉ बना दूंगा तो कल मैं बना रहो कल सुबह 8org रिपीर चलेगा ठीक है कल सुबह 8 बजforme रिपीट चलेगा डेली तीन से चार लाइव हो रोजाना आपके साथ और सुबह आठ बजे रिपीट चलेगा ठीकर डेली में आता सगर लाइव आया चार खार आई सुबू जो जिकवा है यो हलंदो रिपीट अठें बजे इन्शाला कल तीन बजे लाइव आउंगा दही बड़ा मसाला वो बनाना सिखा हूंगा मैस नहीं कीजेगा सुबह आठ बजे यह वाला प्रोग्राम रिपीट देखेगा अपना बहुत सा अखाल रोजे रखें मज़ेदार खाने तो हम खातें लेकि इबादत की तब भी जाएं बादत भी करें और तलावत भी क्या करें नहीं रेसिपी के साथ तब तक दौमेद रखेंगे 0314-2675311 मेरा वाटसप नमबर है उत पर वाइस मैसेज या मैसेज करें कोई रासिपी के बारे में को हैल्प चाहिए तो आप मैसेज कर सकती 0314-2675311 इन्शाला सुबह ने अठें बजे रिपीट हलंदो ठीका है आएं को 675311 मुझे वाटसप नमबर है हिने नमबर ते ताह वाइस मैसेज या मैसेज करी का भी रैसिपी खपे ताह वाठी सा गोता पांजो खोड़ सारो खेला करने दौमें दौमें दौन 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 आफेस क्रीका है